Hey everyone, welcome to Glam Up. Bigg Boss 17 season start होते ही कुछ जाने पहचाने contestant शो में नजर आए तो कुछ अनजाने चेहरे। उन्हीं में से एक contestant Firoza Khan Bigg Boss में एंट्री के साथ ही लाइमलाइट में आ चुकी है। कोई कहता है कि उन्हें बात करने की तमीज नहीं, वो विक्टिम कार्ड खेलती है और शो की मोस्ट अनोइंग contestant भी है, तो कोई उन्हें उनके रैपिंग स्टाइल की वजह से फेमिनिस्ट बुलाता है। शो में आए उन्हें कुछ ही दिन हुए हैं और उनकी अंकिता मुनावर जैसे कई सारे कंटेस्टेंट्स के साथ लड़ाई भी हो चुकी है और इसी वजह से उन्हें कुछ हेटर्स मिले हैं तो कुछ उनकी स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी को देखकर उनके फैंस भी बन गए। बट कौन है Firoza khan, कहाँ से बिलोंग करती है वो, रियलिटी में कैसी है वो और किस वजह से मिला उन्हें Bigg boss में आने का चांस। साथ ही जानेंगे कि जैद हदीद के साथ क्या रिश्ता रखती है वो। Firoza khan की लाइफ से जुड़ी ये सारी जानी अनजानी बातें मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, तो बने रहिए इस वीडियो के एंड तक। बट उससे पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Firoza khan का जन्म ईयर 1996 में असम की एक मिडिल क्लास मुस्लिम फैमिली में हुआ था। बट उनके लुक्स को देखकर ऐसा लगता है कि वो इंडिया से नहीं बल्कि किसी दूसरी कंट्री से बिलोंग करती है। वैसे तो फिरोजा की फैमिली के बारे में कोई डिटेल्स कहीं अवेलेबल नहीं है, साथ ही वो खुद भी बहुत सीक्रेट लाइफ ही जीती है। बट अपने एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया था कि उनकी माँ तो इंडियन है बट उनके फादर अफगानिस्तानी है। फिरोजा अपने स्टेज नेम Khanzaadi के नाम से ज्यादा जानी जाती है और अपना ये स्टेज नेम वो अपने हर रैप सॉन्ग में यूज करती है। बट उनका करियर कैसे स्टार्ट हुआ अब ये जान लेते हैं। फिरोजा ने अपनी प्राइमरी एजुकेशन से लेकर हायर एजुकेशन तक की पढ़ाई असम से ही कंप्लीट की और म्यूजिक में उनका बचपन से ही झुकाव रहा। पहले उन्हें पोएम्स लिखने में इंटरेस्ट था और उनका वो इंटरेस्ट धीरे धीरे इतना बढ़ता गया कि वो खुद रैपिंग करने लगी। बट बिना किसी गॉडफादर के उन्होंने किस तरह मेल डोमिनेटिंग म्यूजिक इंडस्ट्री में अपनी जगह बनाई, इसकी भी अपनी कहानी है और फिरोजा के सक्सेसफुल रैपर बनने के पीछे उनकी रात दिन की मेहनत है। दरअसल जब उन्हें पता चला कि इंडियन टेलीविजन पर इंडिया के फर्स्ट रैप शो के ऑडिशंस चल रहे हैं तो अपने रैपिंग के प्यार और पैशन को आगे बढ़ाने के लिए वो असम से मुंबई आ गई और अपने कंसिस्टेंट एफर्ट्स और डेडिकेशन की वजह से उन्होंने MTV hustle के सेकंड सीजन यानी MTV hustle 2.0 में अपनी जगह बना ली। इस शो में DMC, Dino James, EPR king और बादशाह जजेस थे और उन्हें EPR rebels team का पार्ट बनने का मौका मिला था। ये शो सितंबर 2022 में प्रीमियर हुआ था और इस साल अगस्त में उन्हें Bigg boss OTT 2 के contestant और लेबनीज मॉडल जैद हदीद के साथ देखा गया और वो भी केवल फॉर्मली नहीं बल्कि दोनों एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम बिताते साथ देखे गए थे। रिपोर्ट्स में ये भी रहा था कि दोनों को अब्दू रोजिक के रेस्टोरेंट में भी साथ देखा गया था, बट उनसे रिलेटेड ये रूमर्स बहुत कम टाइम के लिए न्यूज में रहे और बाद में दोनों ने एक दूसरे को इंस्टाग्राम पर भी अनफॉलो कर दिया। अब इसके पीछे की शायद ये वजह भी हो सकती है कि Khanzaadi को Bigg boss में लाइमलाइट में लाने के लिए ये सब रूमर्स उड़ाए गए हों या फिर सच में वो जैद हदीद की एक्स गर्लफ्रेंड ही है। आपको क्या लगता है इस बारे में? आप अपना ओपिनियन कमेंट जरूर करें। खैर, अपने पहले शो के दौरान उन्होंने आज़ादी, लेडी डॉन, तराजू और नो बाउंड्रीज पर परफॉर्म किया था और उनका आज़ादी सॉन्ग बहुत पॉपुलर हुआ था। इस शो से फेमस होने के बाद उन्हें काफी लाइव परफॉर्मेंसेस के ऑफर्स आने लगे और दिसंबर 2022 में उन्होंने न्यू दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में ऑर्गेनाइज्ड नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल में भी परफॉर्म किया था। इसके बाद उन्हें रिसेंटली स्प्लिट्सविला सीजन 15 का भी ऑफर आया था और वो इस शो को लेकर बहुत ज्यादा एक्साइटेड भी थी। बट Bigg boss का पार्ट बनते ही उन्होंने व्यूअर्स का ध्यान इस तरह अपनी तरफ खींचा है कि उन्हें सिर्फ रैप म्यूजिक लवर्स ही नहीं बल्कि आम जनता भी जान चुकी है। पर कुछ व्यूअर्स का कहना है कि शो में आते ही उन्होंने विक्टिम कार्ड खेलना शुरू कर दिया है और उन्होंने बेवजह शो के contestant अभिषेक पर फिजिकली अब्यूज करने का इल्जाम भी लगाया और साथ ही अंकिता लोखंडे से भी उनका झगड़ा हो गया। मुनावर ने तो उनसे लड़ाई के बाद ये तक कह दिया कि उन्हें बात करने की भी तमीज नहीं है। आपका इस बारे में क्या मानना है Khanzaadi के बारे में और कैसी लगती है वो आपको? क्या वो सच में ही विक्टिम कार्ड खेलती है या वो अपनी जगह सही होती है पर कोई उन्हें समझ नहीं पाता? आप अपना ओपिनियन कमेंट जरूर करें। वैसे मुझे लगता है वो Bigg boss के इस सीजन के फाइनलिस्ट में अपनी जगह तो बना ही लेंगी। आप अपना ओपिनियन भी कमेंट जरूर करें। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। मैं फिर आऊंगी एक नए वीडियो के साथ। Till then stay connected, be happy.